Hello friends, welcome back to my channel. तो यहाँ पे इस वीडियो में हम बात करेंगे python में आने वाला मॉड्यूल speech recognition मॉड्यूल और उसमें आने वाली एक एरर की बात करेंगे और वो एरर कैसे सॉल्व करते वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पे कल मैं जार्विस का प्रोग्राम बना रहा था, तब मुझे speech recognition मॉड्यूल में एक एरर आ रही थी। तो यहाँ पे ये एरर सॉल्व करने में लिटरली मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगा और जब मैंने ये एरर सॉल्व की तब मुझे पता चला कि वो एक छोटी सी एरर थी। ओके, तो यहाँ पे ये वीडियो बनाने का मेरा कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पे ये एरर सॉल्व करने में जितना टाइम मुझे लगा उतना टाइम आपको न लगे और इसलिए यहाँ पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे फटाफट हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं python की coding के लिए वी एस स्टूडियो पर करूँगा। तो यहाँ पे मैं जार्विस का फोल्डर खोलूंगा और यहाँ पे हम इस फोल्डर में वी एस स्टूडियो ओपन करने के लिए माउस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओपन विथ कोड पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये ट्रिक अपनी वेब प्लेलिस्ट की सीरीज में बताई है। ओके, और जो आप वेब प्लेलिस्ट एक्सेस करना चाहते हो तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में उसकी लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके उसको चेकआउट कर लेना। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ये प्रोग्राम के बारे में समझा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले इंपुट किया है P Y T T S X three module. Okay, और यहाँ पे मैंने इंजन नाम का वेरिएबल बनाया और P Y T T S X three init S A P I five input किया है। ओके, तो यहाँ पे हम उसकी मदद से सिस्टम को वॉइस गेट करवा सकते हैं और उस और उसके बाद यहाँ पे मैंने वॉइस वेरिएबल बनाया है और मैंने सिस्टम के इंजन में से गेट प्रॉपर्टी करके वॉइस एंटर किया है। ओके, तो यहाँ पे मैंने सिस्टम का वॉइस प्रिंट करवाया है। तो यहाँ पे मेरे सिस्टम में दो वॉइस है, एक गर्ल्स और एक बॉयज़ की। तो यहाँ पे मैं गर्ल्स की वॉइस यूज करूँगा। ओके, और यहाँ पे मैंने सिस्टम के इंजन में से सेट प्रॉपर्टी किया है और यहाँ पे मैंने गर्ल्स की वॉइस सेट किया है। ओके, उसके बाद यहाँ पे मैंने स्पीक फंक्शन बनाया है। तो यहाँ पे ये फंक्शन की मदद से हमारा सिस्टम हमारा वॉइस लेगा। ओके, तो यहाँ पे मैंने इंजन डॉट से ऑडियो और इंजन डॉट रन विट का यूज किया है और यहाँ पे मैंने विश मी फंक्शन बनाया है। तो यहाँ पे सिस्टम हमारा हमें विश करेगा और यहाँ पे मैंने डेट टाइम का यूज़ किया है। उसके लिए यहाँ पे मैंने इंपोर्ट डेट टाइम किया है और यहाँ पे जब टाइम जीरो और ट्वेल्व के बीच होगा तब मुझे ये सिस्टम गुड मॉर्निंग कहेगा और, और जब टाइम ट्वेल्व और एटीन के बीच में होगा तो ये सिस्टम मुझे गुड आफ्टरनून कहेगा और अनदर टाइम में हमें ये सिस्टम गुड इवनिंग कहेगा। ओके, और उसके अलावा हमने स्पीक फंक्शन ऐड किया है। तो यहाँ पे सिस्टम उसके अलावा हमें hello sir I am Jarvis sister what I can help you यहाँ पे वो भी हमें कहेगा।
ओके, और उसके बाद यहाँ पे मैन टेक कमांड फ़ंक्शन हमने यूज़ किया है। और यहाँ पे हम speech recognition मॉड्यूल यूज़ करेंगे तो यहाँ से हम speech recognition मॉड्यूल इंस्टॉल करेंगे। तो इंस्टॉल करने के लिए आप एंटर करोगे पीप इंस्टॉल speech recognition. तो यहाँ पे हम इस वीडियो में speech recognition मॉड्यूल इंस्टॉल के बारे में बात नहीं करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम speech recognition मॉड्यूल यूज़ करने के लिए सबसे पहले इंपोर्ट करेंगे speech recognition और यहाँ पे हम speech recognition को एज एस आर की तरीके यूज़ करेंगे। ओके, और यहाँ पे हम आर वेरिएबल लेंगे और is equal to S R. तो एस आर का मतलब है speech recognition मॉड्यूल, उसमें रिकॉग्नाइजेशन फ़ंक्शन को यूज करेंगे। उसके बाद हम एंटर करेंगे with S R dot microphone as source. तो यहाँ पे हम माइक्रोफोन का यूज करेंगे। ओके, तो यहाँ पे सिस्टम माइक्रोफोन का यूज अपना वॉइस लेने में करेंगे। और यहाँ पे मैंने प्रिंट करवाया लिसन, तो यहाँ पे हमारा सिस्टम लिसन कर रहा है। और यहाँ पे ऑडियो आर डॉट लिसन, तो यहाँ पे हमारा सिस्टम उसकी मदद से लिसन करेगा। और यहाँ पे जब मुझे लगता है कि एरर आएँगे तो यहाँ पे मैंने ट्राई यूज़ किया है और यहाँ पे मैंने प्रिंट रिकॉग्नाइजेशन प्रिंट करवाया है। और यहाँ पे मैंने क्वेरी नाम का वेरिएबल लिया है और R dot recognition Google enter किया है और ऑडियो। तो यहाँ पे हमारे सिस्टम उसकी मदद से हमारा वॉइस लेंगी और उस वॉइस को टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे। ओके, और यहाँ पे मैंने प्रिंट करवा दिया है क्वेरी को। और यहाँ पे मैंने एक्सेप्ट एक्सेप्शन एज ई એટલે कि एरर, जो एरर आएँगे तो, तो हमारा सिस्टम प्रिंट एरर करेगा और प्रिंट करेगा से डेट अगेन प्लीज, એટલે कि प्लीज अगेन स्पीक करो। ओके, और यहाँ पे रिटर्न नन करेगा, तो यहाँ पे रिटर्न नन है, python वाला नन नहीं है। ओके, और यहाँ पे रिटर्न क्वेरी करेगा। ओके, और यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे मैंने if name is equal to main, यहाँ पे मैंने विश विस्मी फ़ंक्शन और टेक कमांड फ़ंक्शन रन करने के लिए यहाँ पे मैंने एंटर किया है। ओके, तो आई होप आपको ये प्रोग्राम पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे हम उसे रन करते हैं। अब मैं यहाँ पे अपनी वॉइस इनपुट करूंगा, who are you. तो यहाँ पे आप देख रहे हो मैंने who are you voice input किया और ये सिस्टम ने मेरा वॉइस लिया नहीं और यहाँ पे एक एरर आ रही है, recognition connection field error. Okay, तो यहाँ पे मुझे ये एरर सॉल्व करने में लिटरली बहुत ज़्यादा टाइम लगा और ये एक छोटी सी एरर है। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि ये एरर क्यों आ रही है। तो यहाँ पे जब भी हम रिकॉग्नाइजेशन मॉड्यूल का यूज़ करेंगे तब ये मॉड्यूल हम इंटरनेट की मदद से यूज़ करेंगे। ओके, इसलिए कि हम जब भी रिकॉग्नाइजेशन मॉड्यूल का यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम तो यहाँ पे हम अपने सिस्टम में इंटरनेट कनेक्शन ऑन रखेंगे। ओके, उसके अलावा स्पीच रिकॉग्नाइजेशन मॉड्यूल यूज नहीं होता है। तो यहाँ पे मैं अपनी सिस्टम में इंटरनेट कनेक्शन ऑन करता हूँ। तो यहाँ पे हमारा सिस्टम कनेक्ट हो चुका है इंटरनेट से। ओके, अब यहाँ पे हम उस प्रोग्राम को फिर से रन करेंगे। तो इस बार मैं बोलूँगा who are you, hello Jarvis who are you. तो यहाँ पे आप देख रहे हो हमारी एरर सॉल्व हो चुकी है। और यहाँ पे मैंने जो बोला hello Jarvis who are you, तो यहाँ पे प्रिंट हो चुका है। ओके, तो एक बार मैं उसे फिर से रन करता हूँ। Hello Jarvis sister I am Setu Patel. तो यहाँ पे उसने प्रिंट करा है कि hello Jarvis sister I am Setu Patel. Okay, तो यहाँ पे इन्हें एक गलत प्रिंट कर दिया है। ओके, बट यहाँ पे हम उसे फिर से रन करेंगे। Hello Jarvis my name is Setu Patel. तो यहाँ पे जार्विस ने प्रिंट करा है कि hello Jarvis my name is Setu Patel. तो यहाँ पे सेतु का स्पेलिंग गलत लिखा है। ओके, बट यहाँ पे अपने माइक्रोफोन पे डिपेंडेंट करता है। ओके, तो आई होप मैंने ये जो एरर बताई वो आपको पूरी तरह से समझ में आ गई होंगी। तो यहाँ पे ये एरर coding में नहीं थी। ओके, तो यहाँ पे एक मामूली एरर थी, मैंने बस अपना इंटरनेट ऑन नहीं किया था। ओके, तो आप याद रखना जब भी आप स्पीच रिकॉग्निशन मॉड्यूल का यूज करोगे तब आप इंटरनेट, इंटरनेट कनेक्शन की मदद से यूज करोगे। ओके, तो इस वीडियो में बस इतना ही गाइज। और ये वीडियो को लाइक करें और ये वीडियो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें जिससे उसको भी पता चले कि ये एरर कैसे सॉल्व करते हैं। और जो आप सी लैंग्वेज की coding सीखना चाहते हो और website कैसे बनाते हो वो सीखना चाहते हो तो मैं, तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सी लैंग्वेज की प्लेलिस्ट और website की प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके उसको चेकआउट कर लेना। और मैं coding के स्टेटस की प्लेलिस्ट की लिंक भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन पार्ट में उसकी लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके उसको चेकआउट कर लेना। और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
This is a special dedication especially for you.